हेलो फ्रेंड्स, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। दोस्तों CET 10+2 CET GRADUATION class आज हमारी थ्री होने वाली है। अब तक हमारी दो क्लास कंप्लीट हो चुकी हैं। डेली हम टॉप पचास प्रश्न देखते हैं, Hindi, English, GK, current affair सारा सब कुछ आपके यहाँ पर कवर किया जाता है। साथ साथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ आपको पीडीएफ भी मिलती है जो DENIL CLASSES के टेलीग्राम चैनल पे नेक्स्ट डे मिल जाती है। ये जो आप वीडियो देख रहे हो, इस वीडियो के बाद में जब आप देखोगे टेलीग्राम चैनल पे सेकंड क्लास की आपको पीडीएफ मिलेगी, एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ मिलेगी, जहां आप काफ़ी चीज़ें सीखते भी हो। और आपने इस क्लास को इतना ज़्यादा प्यार दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी आपकी क्लास इसी तरह रेगुलर चलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों, हम क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जीके के बारे में देख के चलेंगे। समिति जिसकी सिफारिश पर देश में पंचायती राज लागू किया गया, इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे? मतलब समिति जिसकी सिफारिश पर देश में पंचायती राज लागू हुआ था, इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे आपको बताना है। तो इसके नेतृत्वकर्ता बलवंत राय मेहता थे। बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता में यह कि पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया था। एग्जाम में पूछ लेते हैं कि पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ कहाँ से हुआ था। दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर के बगदरी गांव से हुआ था। दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ नागौर के बगदरी गांव से आपको ध्यान रखना है पंचायती राज व्यवस्था शुरू की गई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। राजस्थान में किस स्थान पर प्रतिवर्ष बारह सितंबर को वृक्ष महोत्सव मनाया जाता है? खेजड़ली जोधपुर में मनाया जाता है। कहाँ मनाया जाता है? खेजड़ली जोधपुर में मनाया जाता है। ये महोत्सव से संबंधित मैं आपको बताऊं, पाँच छह प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं और हर बार बनते हैं, ये मान के चलो हर बार पूछा ही पूछा जाता है। जैसे ऊंट महोत्सव कहाँ का प्रसिद्ध है? ऊंट महोत्सव तो बीकानेर का प्रसिद्ध है। मरु महोत्सव मरुस्थल कहाँ है? जैसलमेर में है, जैसलमेर का प्रसिद्ध है। हाथी महोत्सव कहाँ का प्रसिद्ध है? हाथी महोत्सव जयपुर का प्रसिद्ध है। थार महोत्सव, थार महोत्सव बाड़मेर का प्रसिद्ध है। ब्रज महोत्सव भरतपुर का प्रसिद्ध है। ध्यान रखना, मोस्ट रिपीटेड है, बार बार हमसे पूछे जाते हैं। पांचों आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। अगला कि राजस्थान की किस ऐतिहासिक धरोहर को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल नहीं किया गया है? चित्तौड़ के किले को तो किया गया है, जंतर मंतर भी है, कुंभलगढ़ का किला भी है, जयगढ़ दुर्ग नहीं है, बाकी तीनों हैं, जयगढ़ दुर्ग नहीं है। इसमें हम बात करें चित्तौड़ का किला हो जाएगा, जंतर मंतर हो जाएगा, कुंभलगढ़ का किला, साथ साथ जैसलमेर का किला, रणथंभौर, आमेर, गागरोन ये हैं। साथ साथ दो हज़ार उन्नीस में जयपुर का परकोटा भी इसमें शामिल किया गया है, ये भी ध्यान रखना, जयपुर का परकोटा शहर भी शामिल किया गया है।
राजस्थान की किस बोली पर मराठी भाषा का प्रभाव है? राजस्थान की मालवी बोली पर मराठी भाषा का प्रभाव है, मालवी पर प्रभाव है, ध्यान रखना है। ऑप्शन है मालवी। एक प्रश्न है जो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि राजस्थान की भाषा के लिए राजस्थानी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने किया था। इसको अच्छे से ध्यान रखना, मोस्ट रिपीटेड प्रश्न है, कई बार हमसे पूछा जाता है। जाम्भोजी का जन्म स्थान कौन सा है? जाम्भोजी का जन्म स्थान तो पीपासर है। कौन सा है? पीपासर है। कोलूमंड किसका है? बाबूजी के बाबूजी धांधली कम प्यार ज्यादा करते हैं। राजस्थान के लोक देवताओं में ट्रिक से हमने देखा था, तो पाबूजी हो जाएगा, ददरेवा गो-, गोगाजी हो जाएगा। राजस्थान के लोक देवी देवता यूट्यूब पे आप देखना, शानदार ट्रिक से मैंने करवाए हुए हैं, लाखों लोगों ने वीडियो देखे हैं DENIL CLASSES के लोक देवता के वीडियो यूट्यूब पे आपको टॉप ट्रेंड में मिलेंगे, सबसे ऊपर ही ऊपर DENIL CLASSES के वीडियो ही मिलेंगे जो लाखों लोगों ने देखे हैं और बहुत कम समय में सारा सब कुछ याद भी किया है। आप भी देखें, अच्छे से याद होगा। राजस्थान के मेले और त्यौहार यूट्यूब पे सर्च करो, ऊपर ही ऊपर आपको DENIL CLASSES का वीडियो मिल जाएगा, उससे याद करो। काफ़ी कम समय में आपको मेले त्यौहार याद हो जाएंगे, DENIL CLASSES के आप फैन हो जाओगे। इतने कम समय में सारा सब कुछ आपके मस्त शानदार तरीके से सब कुछ याद होगा। दूध बावड़ी कहाँ स्थित है? दूध बावड़ी माउंट आबू में स्थित है। माउंट आबू सिरोही में दूध बावड़ी स्थित है। रानी जी की बावड़ी कहाँ है? रानी जी की बावड़ी बूंदी में स्थित है। चांद बावड़ी कहाँ है? चांद बावड़ी आभानेरी दौसा में है। जहाँ पर चांद बावड़ी है वहीं पर हर्षत माता का मंदिर भी है। एक बार एग्जाम में पूछ लिया कि हर्षत माता का मंदिर कहाँ है। अब चांद बावड़ी तो सबको पता था कि आभानेरी दौसा में है, हर्षत माता का मंदिर भी वहीं है, आभानेरी दौसा में ही है, ये भी आप ध्यान रखना। राजस्थान की बावड़ियां भी शानदार ट्रिक के साथ मैं आपको करवा चुका हूं, यूट्यूब पे आप देख सकते हैं। राजस्थान में बत्तीस खंभों की छतरी कहाँ है जिसे आमेर के जगन्नाथ कछवाहा की स्मृति में शाहजहां द्वारा बनाया गया? भीलवाड़ा में है। बत्तीस खंभों की छतरी तो भीलवाड़ा में है। ऑप्शन द सही हो जाएगा, भीलवाड़ा में। राणा सांगा के बत्तीस भील जो गंगा में अमर हैं, ये हमारी ट्रिक थी। राणा सांगा के बत्तीस भील जो गंगा में अमर हैं। राणा सांगा मतलब राणा सांगा की छतरी, बत्तीस मतलब बत्तीस खंभों की छतरी, जो से जोध सिंह की छतरी, गंगा से गंगाबाई की छतरी और अमर से अमरगढ़ की छतरियां। ये राजस्थान की छतरियां भी ट्रिक के साथ मैं सारा सब कुछ करवा चुका हूँ। DENIL CLASSES यूट्यूब पे आपको राजस्थान के काफ़ी वीडियोस मिलेंगे, कम समय में आप सारा सब कुछ याद भी जहाँ से करोगे। महारावल आसकरण की चौहान वंश की रानी प्रेमल देवी ने कहाँ भव्य नौलखा बावड़ी का निर्माण करवाया था?
डूंगरपुर में करवाया था। नौलखा बावड़ी का निर्माण डूंगरपुर में करवाया था। ऑप्शन है डूंगरपुर। अच्छा, गोसुंडी बावड़ी कहाँ है? गोसुंडी बावड़ी तो चित्तौड़गढ़ में है। गोसुंडी बावड़ी चित्तौड़गढ़ में है। बाटाडू का कुआं कहाँ है? बाटाडू का कुआं बाड़मेर में है। बाटाडू का कुआं बाड़मेर में है। बीकाजी की बावड़ी कहाँ है? बीकाजी की बावड़ी तो अजमेर में है, जहाँ पे आना सागर झील भी है, अजमेर में है। सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना राजस्थान के किस जिले की है? सभी कमेंट बॉक्स में उत्तर दो कि सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना राजस्थान के किस जिले की है। कई बार मैं आपको ये प्रश्न करवा चुका हूं, कमेंट बॉक्स में सभी को इसका उत्तर देना है। औरंगजेब द्वारा निर्मित बुलंद दरवाजा अवस्थित है गागरोन के किले में। गागरोन का किला झालावाड़ में है, जो काली सिंध व आहू नदियों के संगम पर बना हुआ है। जल दुर्ग है, काली सिंध व आहू नदियों के संगम पर बना हुआ, आपको ध्यान रखना है। इसे हम दक्षिणी पूर्वी सीमा का प्रहरी बोलते हैं। दुलरगढ़ और डोडगढ़ के नाम से जाना जाता है। पीपाजी की छतरी आपको यहाँ मिलेगी। मीठे शाह की दरगाह भी यहाँ मिलेगी। पीपाजी की छतरी मिल जाएगी और हम बात करेंगे मीठे शाह की दरगाह आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी, ये भी आपको ध्यान रखना है। निम्न में से अरावली की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? अरावली की सबसे ऊंची पर्वत चोटी तो हम बात करेंगे गुरु शिखर है, जिसको कर्नल जेम्स टॉड ने संतों का शिखर किया है, 1722 मीटर ऊंचाई है। लेकिन इन चार ऑप्शन में से बताना है कि कौन सी सबसे ऊंची है। कुंभलगढ़ की बात करेंगे लगभग 1224 मीटर के आसपास है। जरगा की बात करेंगे 1431 मीटर के आसपास है। अचलगढ़ 1380 मीटर के आसपास है। इनमें सबसे ऊंची जरगा है 1431, जिसकी हाइट है। ऑप्शन ब हमारा सही होगा। वैसे सबसे ऊंची गुरु शिखर, उसके बाद में शेर है, उसके बाद में दिलवाड़ा है, ध्यान रखना। एकलिंग जी का मेला कब लगता है? एकलिंग जी का मेला तो फाल्गुन कृष्ण तेरस को लगता है। एकलिंग जी का मेला तो फाल्गुन की कृष्ण तेरस को लगता है। एकलिंग जी का मंदिर कैलाशपुरी गांव नागदा उदयपुर में है, जिसका निर्माण बप्पा रावल ने करवाया था। एकलिंग जी के मंदिर का पुनर्निर्माण किसने करवाया था? रायमल ने एकलिंग जी के मंदिर का पुनर्निर्माण करवाया था, ध्यान रखना। थार मरुस्थल का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? जोधपुर को थार मरुस्थल का प्रवेश द्वार कहा जाता है। सन सिटी जोधपुर को कहा जाता है, जिसको राव जोधा ने चौदह सौ उनसठ पर बसाया था। चिड़िया टूंक की पहाड़ी पर मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया था, आपको ध्यान रखना है।
अच्छा, एक चीज और ध्यान रखना, जैसे आपसे पचपदरा झील पूछते हैं कई बार, ध्यान रखना पचपदरा झील बाड़मेर में है। मांगणियासर व लंगा लोक गायकी भी बाड़मेर की प्रसिद्ध है, ये भी ध्यान रखना। जहाँ मल्लीनाथ जी पशु मेला भी लगता है, जो लूणी नदी के किनारे तिलवाड़ा बाड़मेर में लगता है, ये भी ध्यान रखना। कौन सा मंदिर मेवाड़ का खजुराहो या राजस्थान का दूसरा खजुराहो कहलाता है? जगत का अंबिका मंदिर कहलाता है, जिसे मेवाड़ का खजुराहो कह सकते हैं या राजस्थान का दूसरा खजुराहो कह सकते हैं, जगत का अंबिका मंदिर। दिमाग में यह भी चल रहा होगा कि राजस्थान का खजुराहो किसे कहते हैं। किराड़ू मंदिर बाड़मेर को राजस्थान का खजुराहो कहते हैं। किराड़ू मंदिर बाड़मेर राजस्थान का खजुराहो कहलाता है। गमेती किस जनजाति का नेता होता है? भील जनजाति का नेता गमेती होता है। कौन सी का होता है? भील जनजाति का होता है। ये जो भील है ये महुआ के पौधे से शराब बनाते थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। एक पूछ लेते हैं कि गरासिया जनजाति, गरासिया सिरोही आपको ध्यान रखना है। वालर गरासिया सिरोही, वालर गरासियों का नृत्य है, सिरोही आपको ध्यान रखना है, कई बार एग्जाम में पूछ लेता है। गिंदड़ नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? गिंदड़, चंग, ढप, कच्ची घोड़ी कहाँ का है? शेखावाटी का है। शेखावाटी मतलब सीकर चूरू झुंझुनू शेखावाटी। बम नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? भरतपुर का प्रसिद्ध है। ढोल नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? जालोर का ढोल नृत्य प्रसिद्ध है। ये भी आपको साथ साथ ध्यान रखने हैं। हिंदी की बात करेंगे। गायक में कौन सी संधि है? गायक, चयन, नयन, शयन, गायक, नायक, विधायक, विनायक। अयादि संधि है, जहां पर ए ऐ ओ औ का ऐ आई औ आउ हो जाता है, यहाँ पे अयादि संधि हो जाएगी। वैसे DENIL CLASSES की ये पर संधि मैं आपको कंप्लीट करवा चुका हूँ। निम्न में से सही युग्म कौन सा है? स्वच्छ, स्व प्लस अच गलत है, सु प्लस अच स्वच्छ होगा जिसमें यण संधि होती है। निरोग, निरोग भी गलत है, नी प्लस रोग, नी की छोटी मात्रा आएगी, बड़ी नहीं आएगी। मतैक्य, मत प्लस ऐक्य मतैक्य बिल्कुल सही है। ए के बाद में ए ऐ आए तो उसका ऐ हो जाता है, वृद्धि हो जाती है, वृद्धि स्वर संधि। ऑप्शन स मतैक्य बिल्कुल सही है। शरणार्थी में कौन सी संधि है? शरणार्थी, शरण पर अर्थी, शरणार्थी दीर्घ स्वर संधि है। ऑप्शन फर्स्ट दीर्घ स्वर संधि हो जाएगी। व्याकरण में कौन सी संधि है? वी प्लस आकरण व्याकरण, कौन सी संधि हो गई? यवर वाली संधि है, और यवर का मतलब यण संधि इसमें हो जाएगी, यण संधि, ऑप्शन तीसरा यण संधि हो जाएगी।
वनवास में कौन सा समास है? वनवास, वन में वास, अधिकरण में पर, तो अधिकरण तत्पुरुष समास हो जाएगा। ऑप्शन फर्स्ट अधिकरण तत्पुरुष समास। समास की क्लासेज आपकी DENIL CLASSES पे चल रही हैं। आज आपकी जिसमें एक क्लास और होगी, उसके बाद में आपके समास भी कंप्लीट हो जाएगा। नवरात्रा में कौन सा समास है? नवरात्रा, वैसे हम नवरात्रा की बात करें इसमें बहुव्रीहि समास होता है, क्योंकि विशेष नवरात्रों की बात हो रही है, जो चैत्र वो आश्विन के जो नवरात्र आते हैं उसकी बात हो रही है। तीसरा ही अर्थ बता रहा है, लेकिन ऑप्शन में तो बहुव्रीहि समास दे ही नहीं रखा है। अब क्या करें? अब इसका उत्तर दिग्गु समास होगा। संख्यावाचक बात करेंगे, दिग्गु समास हमारा उत्तर हो जाएगा। बाकी इसमें बहुव्रीहि समास होता है क्योंकि हम बात करें चैत्र आश्विन की नवरात्रों की बात हो रही है। तीसरा ही अर्थ जहां निकले बहुव्रीहि समास होता है। इनमें से असंगत को पहचानिए। रेलगाड़ी बहुव्रीहि समास गलत है। रेलगाड़ी, रेल पर चलने वाली गाड़ी गलत है, तो रेल पर चलने वाली गाड़ी बहुव्रीहि समास नहीं होगा। एक देर का अठारह है द्वंद्व समास, बिल्कुल सही है, अठारह में द्वंद्व समास हो सकता है, अठारह द्वंद्व समास हो सकता है, ये सही है। अगला है कि सिरदर्द दिग्गु समास, सिर दर्द सिर में दर्द दिग्गु समास गलत है, दिग्गु समास नहीं होगा। सिर में दर्द या तो अधिकरण समास करो या इसमें बहुव्रीहि समास भी कर सकते हो। सिर में दर्द मतलब टेंशन की हम बात करें, सिर में दर्द हो रही है तो उसमें हम बात करें यहाँ पे बहुव्रीहि समास भी हो सकता है और अधिकरण भी हो सकता है, लेकिन दिग्गु नहीं होगा। रसोई घर, रसोई के लिए घर तत्पुरुष समास बिल्कुल सही है, संप्रदान तत्पुरुष समास हो सकता है। इसमें बात करेंगे दूसरा और चौथा सही है, पहला और तीसरा गलत है। तो ये प्रश्न मेरे को लग रहा है प्रश्न ही हमारा गलत हो जाएगा। पहला और तीसरा इसमें दोनों ही गलत हैं, आप ध्यान से देखोगे पहला भी गलत है तीसरा भी गलत है, ध्यान देना। अगला है कि महात्मा में कौन सा समास है? महात्मा, महान है जो आत्मा, कर्मधारय तत्पुरुष समास, ऑप्शन हो जाएगा तीसरा, कर्मधारय समास इसमें हो जाएगा। महात्मा, महान है जो आत्मा, कर्मधारय समास इसमें आपको करना है। अब विलोम शब्दों की हम बात करेंगे। दुष्कर्म सुकर्म, दुष्कर्म सुकर्म, दुष्कर्म सुकर्म, साथ साथ बोलो, दुष्कर्म सुकर्म हो जाएगा, तो ऑप्शन सेकंड दुष्कर्म का सुकर्म हो जाएगा। तामसिक का विलोम शब्द क्या होता है? तामसिक का सात्विक, तामसिक सात्विक, तामसिक सात्विक हो जाएगा। निस्तेज का विलोम शब्द है तेजस्वी निस्तेज, तेजस्वी निस्तेज हो जाएगा, तेजस्वी निस्तेज हो जाएगा।
असंगत युग्म को पहचानना है। दुष्कर का विलोम सुकर, बिल्कुल सही है, दुष्कर का सुकर। सरस का विलोम नीरस, बिल्कुल सही है, सरस का नीरस। पौरसत्य का विलोम शब्द पाश्चात्य, बिल्कुल सही है। चंचल का विलोम पुरातन, गलत हो जाएगा, चंचल का गंभीर होता है। हम बात करेंगे पुरातन, पुरातन तो हमें नवीन नूतन बोलेंगे, पुरातन का विलोम क्या होगा? नवीन या नूतन होगा, तो ये गलत हो जाएगा, फोर्थ गलत हो जाएगा। मयूख निम्न में से किसका पर्यायवाची शब्द है? मयूख किसको बोलते हैं? अंशु, कर, कला, मयूख, मरीचि, रश्मि, किरण को बोलते हैं। अंशु, कर, कला, मयूख, मरीचि, रश्मि, किरण को बोलते हैं। तीसरा हमारे पास सही होगा। एक देर का कोयल, कोयल को काक बोलते हैं, कलापी बोलते हैं, कोकिल बोलते हैं, बसंत दूत बोलते हैं, पिक बोलते हैं, श्यामा प्रिय बोला जाता है। सुरेश किसका पर्यायवाची शब्द है? सुरेश इंद्र का पर्यायवाची शब्द है। किसका है? इंद्र का पर्यायवाची शब्द है। सुरेश ऑप्शन सेकंड इंद्र का हो जाएगा। एक देखा है अर्जुन, अर्जुन के क्या होते हैं? हे पार्थ, हे गांडीवधारी, सव्यसाची, गुड़ाकेश, धनंजय, अर्जुन के होते हैं, ध्यान रखना। असी, चंद्रहास, करवाल, कृपाण किसके पर्यायवाची शब्द हैं? तलवार के पर्यायवाची शब्द हैं। ये सारे तो तलवार के पर्यायवाची शब्द हैं। अब थोड़े इंग्लिश के क्वेश्चंस भी देखते हैं, इंग्लिश की कुछ क्वेश्चंस हम देख लेते हैं। सिनोनेम बताना है, सिमिलर वर्ड बताना है विजडम का। विजडम मतलब हो जाएगा इंटेलिजेंस, इंसाइट, प्रूडेंस बोला जा सकता है, इसे प्रूडेंस भी बोल सकते हैं। ऑप्शन सेकंड प्रूडेंस सही हो जाएगा। सिनोनेम ऑफ रिग्रेट करना, जैसे रिग्रेट पछताना किसी चीज के ऊपर रिग्रेट बोलते हैं। रिमोर्स बोल सकते हैं, सोरो बोल सकते हैं, रिमोर्स बोला जा सकता है, सोरो बोला जा सकता है। ऑप्शन फोर्थ सोरो हमारा सही हो जाएगा। सिनोनिम ऑफ डिस्प्यूट, किसी से डिस्प्यूट होना, आर्ग्यू होना, विवाद हो जाना, आर्ग्यूमेंट हो जाना, डिबेट बोल सकते हैं, डिसएग्री बोल सकते हैं, क्वेरल बोला जा सकता है, क्वेरल भी बोल सकते हैं। तो ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, क्वेरल हमारा सही हो जाएगा। एंटोनियम बताना है कॉनकेव, कॉनकेव का कॉन्वेक्स होता है, कॉनकेव कॉन्वेक्स, कॉनकेव कॉन्वेक्स, साथ साथ बोलो, हाथों हाथ याद भी होगा। कॉनकेव कॉन्वेक्स, कॉनकेव कॉन्वेक्स हो जाएगा, कॉनकेव का कॉन्वेक्स हो जाएगा। ऐसे ही बताना है एंटोनियम ऑफ कंसील, कंसील करना, हाइड करना, सीक्रेट करना, कंसील रखना किसी चीज को, हाइड रखना, सीक्रेट रखना, और डिस्क्लोज इसका एंटोनियम हो जाएगा। तो डिस्क्लोज ऑप्शन तीसरा इसका एंटोनियम्स हो जाएगा, ध्यान रखना है।
अब कुछ इंग्लिश के ईडियम्स और फ्रेजेज देखेंगे, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ईडियम फ्रेजेज भी पूछी जाएंगी। A blockhead, a blockhead का मतलब होता है एक स्टूपिड पर्सन, उसको बोलते हैं ब्लॉक हेड। ब्लॉक हेड का मतलब स्टूपिड पर्सन हो जाएगा। ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, स्टूपिड पर्सन। एट हैंड का मतलब होता है एकदम पास में, एकदम nearly. At hand nearly, at hand का मतलब नियरली हो जाएगा। डबल माइंडेड, ऐसे बोलते हैं ना यार ये तो इस चीज में डबल माइंडेड, इससे मत पूछो। डबल माइंडेड मतलब डिसाइड ही नहीं कर पा रहा, अनडिसाइडेड। डबल माइंडेड मतलब अनडिसाइडेड हो जाएगा। डबल माइंडेड अनडिसाइडेड हमारा उत्तर हो जाएगा। ऑन पेन ऑफ डेथ मतलब ऑन पेन ऑफ डेथ मतलब किसी भी कीमत पर, ऐसे बोलते हैं ना पूरी जिंदगी उसकी लगी हुई है। At the cost of life, at the cost of life हो जाएगा option second, at the cost of life. One word आपको बताना है। A written declaration sworn before an authority is called affidavit, उसे हम एफिडेविट बोलते हैं, एफिडेविट कहलाता है। A person who leaves his own country and settles in another country is called immigrant कहलाता है, उसे हम इमिग्रेंट बोलेंगे। ऑप्शन तीसरा इमिग्रेंट हमारा सही उत्तर हो जाएगा। One who hates Mankind misanthrope कहलाता है। One who hates mankind is called misanthrope, उसे मिसेंथ्रोप हम कहेंगे। करंट अफेयर के क्वेश्चंस हम डेली कवर कर रहे हैं, तो करंट अफेयर के कुछ क्वेश्चंस साथ साथ देख लेते हैं। किसे बीसीसीआई के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? रोजर बिन्नी को चुना गया है बीसीसीआई के नए अध्यक्ष के रूप में Roger Binny. Option the Roger Binny हमारा सही हो जाएगा। निम्न में से कौन ब्रिटेन के अगले प्रधानमंत्री चुने गए हैं? ऋषि सुनक चुने गए हैं। ऑप्शन बी ऋषि सुनक चुने गए हैं। ऋषि सुनक जी ने फरवरी 2022 में ब्रिटेन का वित्त मंत्री, 2020 में ब्रिटेन का वित्त मंत्री बनाया गया था। यह ब्रिटिश कंजर्वेटिव पार्टी के सदस्य हैं और काफ़ी लोकप्रिय भी हैं। किस दिन को संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में मनाया जाता है? 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। 2023 फीफा महिला विश्व कप के लिए अनावरण किए गए शुभंकर का नाम क्या है? इसका नाम तजुनी है। ऑप्शन द इसका नाम तजुनी हो जाएगा। ऑप्शन द तजुनी सही उत्तर होगा। हाल ही में जारी ICC men's T twenty world cup का आयोजन कौन से देश में किया गया? ऑस्ट्रेलिया देश में किया गया। कहाँ किया गया? ऑस्ट्रेलिया देश में किया गया। ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया। कौन से देश ने 20 अक्टूबर 2022 से 3 दिवसीय वैश्विक युवा जलवायु शिखर सम्मेलन की मेजबानी की? बांग्लादेश ने की। बांग्लादेश की राजधानी ढाका, करेंसी टका, तो बांग्लादेश ढाका टका ध्यान रखना, बांग्लादेश ढाका टका, बांग्लादेश ढाका टका।
18 अक्टूबर 2022 को गुजरात के गांधीनगर में शुरू हुए डिफेंस एक्सपो के बारहवें संस्करण का विषय क्या है? गौरव का मार्ग, पाथ टू राइड, गौरव का मार्ग इसका विषय है। हाल ही में भारत का तिरपनवां टाइगर रिजर्व किसे घोषित किया गया है? रानीपुर टाइगर रिजर्व को घोषित किया गया है। Ranipur tiger reserve, Ranipur tiger reserve Chitrakoot जिला उत्तर प्रदेश भारत का तिरपनवां टाइगर रिजर्व बना। रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य भारत का बावनवां बाघ अभ्यारण्य टाइगर रिजर्व बना, ये भी आप साथ साथ ध्यान रखना। तो दोस्तों ये हमारी CET 10+2 CET GRADUATION के लिए क्लास 3 कंप्लीट हो चुकी है, जहां के टॉप 50 प्रश्न हम कवर करते हैं। आप एग्जाम तक इस क्लास को रेगुलर रखो। Hindi English GK current affair the best आप करके आओगे, शानदार तरीके से हम कवर करते हुए चलेंगे। और बीच बीच में मैं इनके आपको अलग से भी टॉप 50 टॉप 100 जैसे टॉप पर्यायवाची, टॉप 50 पर्यायवाची करवा दिए, टॉप 50 विलोम करवा दिए, ये भी करवाते हुए चलूँगा, इनकी भी अलग से क्लास लूँगा। सीईटी आप आसानी से क्रैक कर लोगे, क्लियर कर लोगे। DENIL CLASSES से अंत तक आपको जुड़े हुए रहना है, जो जो करवाऊँ उसको अच्छे तरीके से करना है। वीडियो जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना है, लाइक करना है। अगर आप DENIL CLASSES यूट्यूब चैनल पे नए हो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस करना है ताकि कोई भी न्यू अपडेट आए वो आपको तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।